नमस्कार दोस्तों, मैं बिकबॉल आप सभी का फिर एक बार स्वागत करता हूं दोस्तों अपने इस यूट्यूब चैनल berojgaryoddha पर। patna high court की बड़ी नोटिफिकेशंस रिलीज हुई है दोस्तों, जो कि इंटरव्यू से रिलेटेड यहां पर नोटिफिकेशंस जो है वो रिलीज की गई है patna high court के वेबसाइट के द्वारा, जिसको मैं पढ़ के पूरी कंफर्म जो है आपको बताने वाला हूँ। पूरा प्रोसेस जो है वो मैं बताने वाला हूँ दोस्तों, जो कि patna high court से रिगार्डिंग क्या नोटिफिकेशंस जो है इंटरव्यू रिलेटेड रिलीज हुई है वो मैं आपको साफ तरीके से बताने वाला हूँ दोस्तों। चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। इससे पहले एक बात बता देना चाहते हैं दोस्तों, आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहले तो आपको Patna high court G O V dot in के बी एस एल एस ए के वेबसाइट पर चले आना है, जहां पर आप देख रहे हैं कि Bihar state legal service authority के वेबसाइट है, जिसके रिगार्डिंग patna high court के आदेशपाल और अनुसेवक की बहाली निकाली गई थी दोस्तों, जिसके रिगार्डिंग जो है 5 अगस्त तक जो डेट एक्सटेंड करके बढ़ा दी गई थी, जिसके रिगार्डिंग जो है एक नोटिफिकेशन जो है एग्जाम को लेकर, इंटरव्यू के लेकर जो है एक नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया गया है Bihar state legal service authority के माध्यम से, जो कि आप जहां पर देख पा रहे हैं ये नोटिस है जहां पर आपको ये चल रही है, जिस तौर से आपको साफ तरीके से दिखाया जा रहा है कि notice the defer the interview for appointment of peon and orderly contract basis, जिसके माध्यम से आदेशपाल और प्यून को लेकर जो फॉर्म भरी गई थी, जिसके रिगार्डिंग जो है एक नोटिफिकेशन जो है वो रिलीज की गई है, जिसको मैं इस PDF के माध्यम से जो है बताने वाला हूं दोस्तों, जिसको आप साफ तरीके से देख पा रहे हैं, जिसमें लिखा हुआ है कि Bihar state legal service authority ये आपको रिलीज की गई है 18/8 को, यानी कि कल के डेट में रिलीज की गई थी, आज 19 अगस्त है, जिसके रिगार्डिंग बताया गया है कि एडवर्टाइजेज नंबर जो है 3/2020 और 4/2020 के माध्यम से आदेशपाल और उन्नीस अनुसेवक की जो बहाली की जो प्रक्रिया की गई थी, जिसको जो है डेट जो है एक्सटेंड कर दिया गया है। इंटरव्यू का कारण क्या है कि कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन को देखते हुए जो है टोटल 7 महीने से बिहार में लॉकडाउन लगा हुआ है, जिस कारण से जो है प्रतिदिन जो है महामारी की संख्या बढ़ती जा रही है, जिसके कारण इंटरव्यू या एग्जाम कंडक्ट कराना बहुत ही टफ हो गया है, जिसके कारण से जो है इसका exam date next financial year रखा गया है दोस्तों। ये जानकारियां थी जिसको साफ तरीके से दी गई है, जिसको मैं पढ़ के भी बता देता हूँ। This is to bring to notice for all aspirants who have applied for the appointment of peon in pursuance of advertisement number 3/2020 and orderly in pursuance of advertisement number 4/2020 of Bihar State Legal Service Authority that in view of the exceptional circumstance arising of pandemic COVID-19 and successive lockdown in last 7 month, जो कि आपको 7 महीने से लगातार जो है लॉकडाउन के सिचुएशन में है और महामारी जो है कोविड नाइन्टीन जो है वो बढ़ ही रही है। The selection process for the stage of interview is deferred, जिसके कारण जो है इंटरव्यू सिलेक्शन करना, इंटरव्यू लेना बहुत ही मुश्किल है। And in view the Aforementioned exceptional circumstance and the lessen the burden of state exchequer to be resumed in next financial year, जिसके कारण जो है निर्णय लिया गया है कि अब जो है इसका कोई भी इंटरव्यू या एग्जाम का सिचुएशन जो होगा वो आपको नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर यानी कि 2021 में लिया जाएगा। 2020 में अब इसकी कोई सूचना नहीं होगी। हाई कोर्ट को लेकर जो आदेशपाल और अनुसेवक की जो बहाली की गई थी, बहाली की प्रक्रिया को लेकर जो फॉर्म आवेदन किए गए थे, जिसको लेकर जो है अब इसका एग्जाम कंडक्ट 2021 में किया जाएगा दोस्तों। अब इस साल जो है कुछ ऐसा प्रावधान नहीं है जिसके कारण जो है महामारी बहुत ज़्यादा बढ़ गई। तो एक तरीके से जो है यह सही निर्णय लिया गया है दोस्तों, क्योंकि इस महामारी में एग्जाम अगर कंडक्ट होता भी तो बहुत सारे लोग जो है वहाँ पर नहीं पहुँच पाते दोस्तों। तो उस अभ्यर्थियों के लिए, स्टूडेंट के लिए भी ये बहुत ही सुनहरा अवसर और बहुत ही सुनहरा मौका भी दिया गया है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, हम मिलते हैं फिर एक बार फिर patna high court से रिगार्डिंग कोई भी ऐसी नोटिफिकेशन जो है वो रिलीज होगी तो मैं आप तक जो है सबसे पहले पहुंचाऊंगा दोस्तों। और फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।